मलय कुमार जी ने सवाल पूछा है कि क्या पुनर्जन्म की एक भी केस सही पाई गई है? देखिए, पैरासाइकोलॉजी डिपार्टमेंट ने इतने सालों तक इसका संशोधन किया। मैं ड्यूक यूनिवर्सिटी अमेरिका की बात कर रहा हूं, लंका की, श्रीलंका की बात नहीं कर रहा हूं, राजस्थान के पैरासाइकोलॉजी डिपार्टमेंट की बात नहीं कर रहा हूं, भारत के कोई भी पैरासाइकोलॉजी डिपार्टमेंट की बात करना उचित ही नहीं है, क्योंकि हमारे यहाँ तो विज्ञान के पोस्ट ग्रेजुएट रह चुके मुरली मनोहर जोशी ज्योतिष शास्त्र ये बीए और एमए का विषय बना के लाते हैं। हमारे यहाँ बीए और एमए पुरोहित बनने के लिए डिग्रियां बांटने की, जब पिछले टाइम में आपने अटल बिहारी जी का गवर्नमेंट था तब की ये बात है, कोशिश करते हैं, तो भारत के किसी भी विद्यापीठ पर विश्वास रखना बड़ी मुश्किल बात है। इसका मतलब भारत में सभी विद्यापीठ अंधविश्वासी है ऐसा नहीं है, लेकिन कब कौन मान्यता देगा इसकी कोई गारंटी नहीं है। तो अमेरिका के जिसको बहुत ऑथेंटिसिटी है उस डिपार्टमेंट को थी, उन्होंने सभी जो विज्ञान की शर्तें होती है उसी के आधार पर जांच की थी, उनको एक भी पुनर्जन्म की केस सच नहीं मिली। जितनी पुनर्जन्म की केसेस सच पाई गई ऐसा दावा किया जाता था, उनको जांचने के बाद में उसमें कई ऐसी कड़ियां थी जिसके आधार पर उसको सच नहीं माना जा सकता है। इसका तरीका क्या होता है मैं आपको बता दूं। सिंपल तरीका होता है। जिस व्यक्ति का पुनर्जन्म है ऐसा कहा जाता है, तो केवल जिसने पुनर्जन्म जिसका हुआ है और जिस व्यक्ति का उसका पुनर्जन्म है वो कहता है उस बात पर विश्वास नहीं रखते हैं। तो भाई जिस व्यक्ति का पुनर्जन्म हुआ उसके बारे में सभी जानकारी प्राप्त करो, बारीक सारीक जानकारी प्राप्त करो। ये सारी जानकारी प्राप्त करने के बाद में इस व्यक्ति को पूछो। अभी उस व्यक्ति का ब्रेन अगर इसमें आया है इसीलिए इसको जानकारी है, इसीलिए कहता है ना मैं उसका कोई पुनर्जन्म हूं, तो इसको तो आधी अधूरी तो जानकारी नहीं होगी ना। जो कम से कम महत्व के अनुभव है, जो इंसान कभी भूलता नहीं है। भाई अब मैं पहले कौन से स्कूल में था कभी भूलता है क्या? कौन से कॉलेज में पढ़ रहा था कभी भूलता है क्या? मेरे मित्र कौन थे बचपन के कभी भूलता है क्या? मेरे घर में कौन कौन लोग थे कभी भूलता है क्या? मेरी शादी किसके साथ हुई कभी भूलता है क्या? मेरे मुझे कितने बच्चे हुए कोई भी भूलता है क्या? जो चीज़ें इंसान कभी भूल ही नहीं सकता ऐसे चीज़ों की एक लिस्ट बनाई जाती है और ये चीज़ें उसको पूछी जाती है।
और तब वो सब चीजों का, सवालों का जवाब नहीं दे पाता है, क्योंकि आपने एक व्यक्ति को कितनी भी कॉपी करने की कोशिश करी हो तो भी उसके जीवन की हर चीज आप प्राप्त नहीं कर सकते हो, हर चीज की जानकारी आप प्राप्त नहीं कर सकते हो। अब जैसा एक पुनर्जन्म की केस थी, एक डॉक्टर, उसको उनके ग्रैंडफादर का पुनर्जन्म माना जाता था, क्योंकि ग्रैंडफादर मर गए और इनका जन्म हो गया। अब ये डॉक्टर है, इसके बावजूद उनको पुनर्जन्म माना जाता था और उनका भी कन्विक्शन था कि मैं पुनर्जन्म हूं। अब जब मेरे ध्यान में आया कि ये आदमी प्रामाणिक है, ये ढोंग नहीं कर रहा है, इसको बचपन से इसके दिमाग में डाला गया है कि तू पुनर्जन्म है, तेरे ग्रैंडफादर का पुनर्जन्म है। ग्रैंडफादर बहुत प्रसिद्ध थे, उस एरिया के जाने माने व्यक्ति थे, और वो सही में मानता है और अच्छा व्यक्ति है। तो मैंने तय किया कि इस केस को जांचा जाए और काफ़ी उसको मान्यता थी, कई बार पेपर में छप कर आया था, काफ़ी लोग कहते थे कि इनका पुनर्जन्म है, ये पुनर्जन्म की केस है। मैंने क्या किया, उनकी बीबी यानी ग्रैंडफादर की बीबी यानी इनकी ग्रैंडमदर अभी भी जिंदा थी। मैं एक बार उनके साथ में गप्पे मारने के लिए चला गया। ग्रैंडफादर के बारे में कई जानकारियां निकाली, काफी चीजें टेप रिकॉर्ड की, बाकी सभी चीजें तो सबको पता थी। फिर उनकी और मेरी अच्छी मित्रता बन गई ग्रैंडमदर की। मैंने लगातार अपने सेशन चालू रखे, घंटों बातें करता रहा। ये टेक्निक है हमारा, हम इसको कभी-कभी फ्री एसोसिएशन ऐसा भी कहते हैं। ऐसे ही गप्पे मारते रहो, आदमी खुलते रहता है, अपनी बात कहते रहता है। धीरे से मैंने सवाल पूछा कि ग्रैंडफादर तो यानी आपके पति बहुत सुंदर थे, ऐसा मैंने सुना है, हैंडसम होने के कारण उन पर बहुत स्त्रियां मरती थी। वो हंसने लग गए, बोले हाँ ना सच्ची बात है, प्रसिद्ध भी बहुत थे, लोग मानते भी बहुत थे और बहुत आकर्षित होती थी स्त्रियां। मैंने बोला उनकी एक ही बीबी, ऐसा कैसा होगा? धीरे से उसने कहा किसी को कहना मत, काहे की एक बीबी, उन्होंने दो औरतों को रखा था, कभी किसी को पता नहीं चलने दिया, मेरे को चुपके से कभी तो भी पता चल गया। मतलब परमानेंट थी? हाँ बोले परमानेंट थी, बीच बीच में जाते थे उसके पास में, उनका सब खर्चा उठाते थे, किसी को मालूम नहीं।
बोला घर के लोगों को मालूम नहीं। ऐसी बात कैसी पता चलेगी? बोला आपको कैसी पता चली? मुझे पता चल गई। बोले मेरे को शक आया, फिर मैंने एक नौकर को लगा दिया पीछे और मेरे को पता चला, लेकिन मेरे को मालूम था मैं कह नहीं सकती, अगर मैंने कह दिया बात बिगड़ जाएगी और मैं अपने पति को खोना नहीं चाहती थी। और फिर हमारे ज़माने में ऐसा है, यानी वो ग्रैंड मदर मुझसे कहती थी, हमारे ज़माने में जो भी बड़े बड़े लोग होते थे, बहुत प्रसिद्ध लोग होते थे, बड़े पैसे वाले लोग होते थे, धनवान लोग होते थे, तो उनका ऐसा चलता ही था, तो उसमें कोई बड़ी बात नहीं थी। बस इसको बात को मैंने पकड़ा। ये डॉक्टर साहब को जब भी उनको लगता था कि मैं अभी पुराने जन्म की बात कह सकता हूँ, उस स्थिति में हूँ, तब मैंने ये बातें पूछी। वो एकदम नकार गए, क्या बात कर रहे हो, ऐसा कुछ भी नहीं था, मैं अपने केवल बीबी से प्रामाणिक था। अब उनको ये बात किसी ने बताई नहीं थी, उनको पता नहीं था। ऐसी दो चार बातें मैंने निकाली कि जो उनको पता नहीं है, जो पता होनी ही चाहिए, और उनके सामने वो प्रूफ्स रख दिए, उनके ही ग्रैंड मदर के मुख से आए हुए प्रूफ्स। बोला डॉक्टर साहब आप डॉक्टर हो, लॉजिकल थिंकिंग करने की कैपेसिटी आप में होनी चाहिए, ये अपने दिमाग में से हम निकाल डालो और आज के बाद कभी अपने आप को पुनर्जन्म की केस करके प्रोजेक्ट मत करो। अगर आप करोगे तो मुझे ये सब प्रूफ्स बाहर लाने पड़ेंगे। आपको नहीं, उनका भी कहना मैंने रिकॉर्ड कर लिया था पहले, ये सब बातें कहने के पहले। ये तो एक मित्रतापूर्ण केस थी जिसको मैंने एक्सपोज किया, ऐसी काफ़ी केसेस हमने एक्सपोज किए जो पेपर में छप कर आई है, जानकारी निकालने के बाद में कुछ नहीं बता पाए हैं। तो ये पुनर्जन्म की एक भी केस अगर आज दुनिया में सच साबित होती वैज्ञानिक कसौटी के आधार पर, तो फिर उसका संशोधन वैज्ञानिक तरीके से किया जाता और उसकी ब्रांच खुल जाती, ब्रांच बंद नहीं हो जाती खुलने के बाद में। यह हमेशा आप याद रखिए। अब पुनर्जन्म हो कैसा सकता है? गए जन्म की याददाश्त इस जन्म में आ कैसे सकती है? लॉजिकली थोड़ा थिंक कर कर देखिए कैसे पॉसिबल है। अगर ये नेचर में पॉसिबल है तो नेचर में केवल अपवाद नहीं होता है, ये अपवाद बार बार होते हैं। और पुनर्जन्म केवल भारतीय लोगों का क्यों होता है, क्रिश्चियनों का क्यों नहीं होता है, मुस्लिमों का क्यों नहीं होता है? आत्मा के लिए, हिंदुओं के आत्मा के लिए अलग नियम होगा, क्रिश्चियनों के आत्मा के लिए अलग नियम होगा, मुस्लिमों के आत्माओं के लिए अलग नियम होगा, ऐसे कैसे होगा? इन सब के बारे में हम सोचेंगे तो हमारे ध्यान में आएगा कि इसमें कोई तर्क नहीं है, कोई तथ्य नहीं है, ये वास्तविकता नहीं है।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो उसे ज़रूर लाइक करें। लोगों में ये अवेयरनेस फैलाने में हमारी मदद करें। वीडियो को ज़रूर शेयर भी करें। तो हमारे यूट्यूब चैनल श्याम मानव को विजिट करें।
ऐसे सारे वीडियोस का आनंद लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। उसके लिए सब्सक्राइब बटन दबाएं। नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।